हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल perfect pharmacy पे। मैं हूं सुनीता कंवर एंड आज के वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे हमारा जो 7th semester का सब्जेक्ट है Pharmacy practice, इसका जो latest question paper है उसे हम यहाँ पर ब्रीफ के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, बाकी अगर आपको क्वेश्चन पेपर विद सोल्यूशन की वीडियो चाहिए या फिर किसी भी दूसरे टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो वो चीज़ आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हम कोशिश करेंगे उस टॉपिक के ऊपर जल्दी से जल्दी वीडियो जो है वो अपलोड करें। ठीक है, तो ये हमारा दिसंबर 2023 का question paper है, तो इसको हम लोग यहाँ पर ब्रीफ के अंदर जो है डिस्कस यहाँ पर करने वाले हैं। ठीक है, अब हम लोग को पता है कि हमारा कंप्लीट question paper जो है वो 75 मार्क्स का होता है। सेक्शन ए जो है इसके अंदर 2 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं एंड ये कंप्लीट हमारे पास में 20 मार्क्स का रहता है। ठीक है, सेक्शन बी जो है इसके अंदर हमारे पास में 10 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं एंड ये हमारे पास 20 मार्क्स का रहता है। नेक्स्ट जो हमारा सेक्शन सी है इसके अंदर हमारे पास 5 मार्क्स के क्वेश्चन या फिर कुछ लोगों के क्या होते हैं 7 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पर 5 मार्क्स के क्वेश्चन है एंड टोटल सेक्शन सी जो है ये 35 मार्क्स का होता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा कंप्लीट question paper जो है वो 75 मार्क्स का हो गया। तो अब हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन देखते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है डिफाइन पेशेंट काउंसलिंग। तो पेशेंट काउंसलिंग होता क्या है, इसके सिंपली डेफिनेशन जो है वो हम लोग को यहाँ पर लिखनी है। अब पेशेंट काउंसलिंग क्या होता है हम सबको ही पता है, लेकिन उसके प्रॉपर डेफिनेशन हम लोग को पता होनी चाहिए, तो वो चीज़ हम लोग यहाँ पर जो है वो आराम से लिख सकते हैं। अब सेकंड हमारे पास आता है write needs for hospital formulary. तो हॉस्पिटल फॉर्मुलरी जिसके अंदर सारी की सारी जो भी ड्रग्स हॉस्पिटल के अंदर हैं, अवेलेबल हैं, यूज़ हो रही हैं, उनके कंप्लीट डिटेल होती है। तो अब नीड्स क्या है, ज़रूरत क्या है हॉस्पिटल फॉर्मुलरी की, वो हम लोग को यहाँ पर लिखना है। ठीक है, next is write a note on community pharmacy. तो कम्युनिटी फार्मेसी क्या होता है, सिंपली इसकी डेफिनेशन है, इसके बारे में 2-3 पॉइंट्स जो है वो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। Next is draw a typical layout of hospital pharmacy. तो हॉस्पिटल फार्मेसी का जो लेआउट होता है ना, एक टिपिकल नॉर्मल बेसिक लेआउट होता है, वो हम लोग को यहाँ पर ड्रॉ करना है। ठीक है, next is define the term therapeutic drug monitoring. तो थेरापेटिक ड्रग मॉनिटरिंग जो है इसका मतलब क्या होता है, इसकी सिंपली डेफिनेशन जो है वो हम लोग को यहाँ पर लिखनी है। ठीक है, next is what is medication error. अब मेडिकेशन एरर क्या होता है, इसकी सिंपली डेफिनेशन हम लोग को यहाँ पर लिखनी है। Next is what do you mean by investigational drugs. तो इन्वेस्टिगेशनल ड्रग्स क्या होती हैं इसके बारे में हम लोग को लिखना है, इसकी सिंपली डेफिनेशन जो है वो हम लोग को यहाँ पर बतानी है। Next is write a note on clinical pharmacy. अब क्लिनिकल फार्मेसी क्या होता है, सबसे पहले तो इसके डेफिनेशन है, इसके बारे में 2-3 पॉइंट्स जो है वो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं। Next is enlist type of hospitals. तो अलग अलग बेसिस पे हम लोग हॉस्पिटल को क्लासीफाई करते हैं, तो जितने आप लोगों को लर्न हो वो यहाँ पर टाइप ऑफ हॉस्पिटल्स आप यहाँ पर लिख सकते हैं। ठीक है, next is what are the objectives of in patient services. तो इन पेशेंट सर्विसेज जो होते हैं इनके ऑब्जेक्टिव्स, इनके उद्देश्य क्या होता है वो हम लोग को यहाँ पर बताना है। ठीक है, यहाँ पर हमारे पास में सेक्शन ए कंप्लीट होता है, तो 2 मार्क्स वाले क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है सेक्शन बी। तो ये हमारे 10 मार्क्स के क्वेश्चन है, जिसमें से 3 में से 2 क्वेश्चन जो है वो हम लोग को यहाँ पर अटैम्प्ट करने होते हैं। तो सबसे पहला आता है describe in detail classification of adverse drug reaction. तो एडवर्स ड्रग रिएक्शन जो है इसका जो कंप्लीट क्लासिफिकेशन है वो बहुत ही डिटेल के अंदर हम लोग को यहाँ पर मेंशन करना है।
Next is write a detail note on contents of hospital formulary. तो जो हॉस्पिटल फॉर्मुलरी है, ठीक है, इसका जो कंटेंट होता है ना कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, उसके ऊपर एक डिटेल नोट जो है वो हम लोग को यहाँ पर लिखना है। Next is explain in details about methods और system for in patient drug distribution. तो दो तरह से ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन हमारा हो सकता है, out patient drug distribution and in patient drug distribution. तो यहाँ पर इन पेशेंट ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हमारे पास जो अलग अलग मेथड्स या फिर अलग अलग सिस्टम्स होते हैं वो डिटेल के अंदर हम लोग को यहाँ पर बताने हैं, ठीक है। तो अभी तक के क्वेश्चन जैसे आप लोगों ने देखे होंगे, मतलब बहुत ही सिंपल सा एंड बेसिक सा सिलेबस है हमारा Pharmacy practice का, एंड इसे पढ़ना भी बहुत आसान है। बट क्या है कि इसका सिलेबस जो है वो थोड़ा सा लेंदी है, तो आप क्या करें, इसे टाइम से पढ़ेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली, लेकिन अगर आप एंड टाइम पे लेकर के बैठेंगे तो इतनी सिंपल और बेसिक चीज़ें भी आप पढ़ नहीं पाएंगे, तो आप लोगों को वो चीज़ बिल्कुल एंड में अच्छी नहीं लगेगी। तो इसलिए क्या है कि इस सब्जेक्ट को हम टाइम से पढ़ लेना तो बेटर रहेगा। एंड बहुत ही सिंपल इसका सिलेबस है, आप जैसे कंप्लीट सिलेबस देखेंगे एंड उसे पढ़ेंगे तो आपको सारी चीज़ें अपने आप ही समझ में आने लग जाएंगी, ठीक है। तो अब नेक्स्ट हम लोग सेक्शन सी के क्वेश्चंस देखते हैं। First is what is labelling and explain its pattern. Labelling होता क्या है एंड उसका कंप्लीट पैटर्न जो है वो हम लोग को यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। Next is write short note on Indian scenario for therapeutic drug monitoring. तो थेरापेटिक ड्रग मॉनिटरिंग होता क्या है, सबसे पहले तो हमें वो पता होना चाहिए, ठीक है। अब इंडियन सिनेरियो क्या है, मतलब इंडिया के अंदर थेरापेटिक ड्रग मॉनिटरिंग जो है इसका क्या चल रहा है, मतलब ये चीज़ एक्सेप्टेबल है या नहीं है, ये किस लेवल तक पहुंच चुकी है, वो सारी चीज़ें हम लोगों को यहाँ पर बतानी है, ठीक है। Next is write a short note on role of PTC in drug safety. तो PTC हमारे पास सिंपली है फार्मेसी एंड थेरापेटिक कमेटी। तो फार्मेसी एंड थेरापेटिक कमेटी जो इसका ड्रग सेफ्टी के अंदर क्या रोल रहता है उसके ऊपर एक शॉर्ट नोट हम लोग को यहाँ पर लिखना है। Next is what are the functions and responsibilities of clinical pharmacist. तो जो क्लिनिकल फार्मासिस्ट होते हैं उनके फंक्शंस क्या होते हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती है, वो हम लोग को यहाँ पर डिटेल के अंदर लिखनी है। Next is write a short note on rational use of common OTC medications. तो जो common over the counter medications होती है, ठीक है, उनका जो रैशनल यूज़ होता है ना उसके ऊपर एक शॉर्ट नोट हम लोग को यहाँ पर लिखना है। Next is explain in details techniques of inventory control और इन्वेंट्री एनालिसिस। तो जो अलग अलग टेक्निक्स होती है इन्वेंट्री कंट्रोल की या फिर इन्वेंट्री एनालिसिस की, वो डिटेल के अंदर हम लोग को यहाँ पर एक्सप्लेन करनी है। Next is write short note on monitoring of patient medication adherence. तो जो पेशेंट मेडिकेशन एडहेरेंस होता है इसकी जो मॉनिटरिंग होती है ना उसके ऊपर एक शॉर्ट नोट हम लोग को यहाँ पर लिखना है। Next is difference between private formulary and national formulary. तो private formulary and national formulary, इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है वो हम लोग को यहाँ पर डिटेल के अंदर मतलब एक तरफ हम लोग प्राइवेट फॉर्मुलरी लिख देंगे, एक तरफ नेशनल फॉर्मुलरी, अब इनके बीच में जो डिफरेंस है वो पॉइंट्स हम लोग यहाँ पर मेंशन कर देंगे, ठीक है। Next is write short note on type of drug store. तो ड्रग स्टोर के जो अलग अलग टाइप होते हैं ना, उसके ऊपर एक शॉर्ट नोट हम लोग को यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो ये हमारे टोटल 5 मार्क्स के क्वेश्चन थे। यहाँ 5 में से 4 क्वेश्चन हम लोग को अटैम्प्ट करने थे, यहाँ 4 में से 3 क्वेश्चन हम लोग को अटैम्प्ट करने थे। तो इस तरीके से सेक्शन सी हमारा टोटल 35 मार्क्स का हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो है Pharmacy practice का question paper है ये कंप्लीट होता है। अगर आपको इस वीडियो के अंदर कहीं भी कोई भी डाउट है वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर नेक्स्ट वीडियो आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे चाहते हो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी अगर क्वेश्चन पेपर विद सोल्यूशन की आप लोग को वीडियो चाहिए या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर्स की वीडियो आप लोग को चाहिए तो वो चीज़ आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। हम कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी वीडियो अपलोड करने की। बाकी अगर 7th semester के लेक्चर वीडियोज़ के आप लोग को मतलब लेक्चर वीडियोज़ चाहिए तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए एंड चैनल को सपोर्ट करने के लिए।